Hello everyone, welcome to IFS। तो डियर CUET PG एस्पायरेंट, आपके लिए एक बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है। आपके CUET PG 2024 के एग्ज़ाम फॉर्म निकल चुके हैं, यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म आ गए हैं, एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो चुके हैं, इनकी डेट आ चुकी है। आप इससे पहले आपको बस डेट अनाउंस की थी NTA की तरफ से कि 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में एग्ज़ाम होंगे। एप्लीकेशन फॉर्म अभी तक रिलीज़ नहीं हुए थे, बट 26 दिसंबर से एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, आप फिल कर सकते हो। ये आपके लिए एक बिग ब्रेकिंग न्यूज़ है और इसका एग्ज़ाम मार्च में है, बट एप्लीकेशन फॉर्म अभी आप फिल कर सकते हो। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। तो आपको जैसे कि हमने IFS की तरफ से भी बोला था कि टेंटेटिव डेट्स हम लोग बताते हैं आपको कब एप्लीकेशन फॉर्म निकलेंगे, तो हमने आपको टेंटेटिव डेट्स में बताया था दिसंबर, एंड ऑफ द दिसंबर में आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे और आ गए हैं। क्या क्या डेट रहेंगे एप्लीकेशन फॉर्म की, कब से कब तक आप भर पाओगे, तो ये डेट मैं आपके सामने मेंशन कर रहा हूँ। फ्रॉम 26 दिसंबर से स्टार्ट हो चुके हैं फॉर्म फिल करना। आप कब तक भर सकते हो? 24 जनवरी को। याद रखिएगा 24 जनवरी तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। और आप याद रखना क्या डेट के होने से पहले ही फॉर्म फिल कर दें, यानी कि 24 जनवरी का वेट ना करें। Don't wait for the 24 जनवरी के फॉर्म है ना, 24 तक लास्ट तक फॉर्म फिल कर देंगे, ऐसा नहीं है। जितना जल्दी फॉर्म फिल करोगे उतना ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए कि आपकी choice of the examination city जो होगी वो आपको मिल जाएगी, राइट। वही 25 जनवरी को यदि आपको 24 का पेमेंट रह जाता है किसी वजह से, तो पेमेंट डेट टिल कब तक है? 25 जनवरी तक पेमेंट आप कर सकते हो सबमिट, राइट। वही अब करेक्शन विंडो 27 जनवरी को ओपन होगी और ये कब तक ओपन रहेगी? फ्रॉम 27 जनवरी से 29 जनवरी तक ओपन रहेगी, रात को ग्यारह बज के पचास मिनट तक। तो याद रखना डेट क्या क्या है हमारे पास। डेट पहले 26 दिसंबर से फॉर्म आ चुके हैं, जो कब तक रहेगा पोर्टल ओपन? 24, ठीक है, जनवरी। सेकंड पॉइंट क्या है आपका कि यदि 24 को किसी वजह से पेमेंट रुक जाता है तो आप 25 को पेमेंट कर सकते हो, बट फॉर्म फिल की लास्ट डेट 24 जनवरी होगी। थर्ड बात क्या है कि आपको करेक्शन विंडो कब से ओपन हो रही है? 27 जनवरी से करेक्शन विंडो ओपन होगी, जो 29 जनवरी तक ओपन रहेगी, राइट। वही मैं बात करूं कि एडवांस सिटी इंटीमेशन स्लिप का 4 मार्च को ओपन हो, ठीक है, मिलेगी आपको। एडमिट कार्ड कब आएंगे तो 7 मार्च, इन लोगों ने डेट 7 मार्च 2024 की दे के रखी है। वही 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में आपका एग्ज़ाम होगा। जो भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म जिस जिस स्ट्रीम के लिए आप भरोगे, आपने जूलॉजी के लिए भरा होगा, बॉटनी के लिए भरा होगा, या लाइफ साइंस के लिए भरा होगा, या फिर एक ही किसी इंडिविजुअल ने मल्टीपल स्ट्रीम्स के लिए फॉर्म भरा है, तो वो ध्यान रहे क्योंकि 11 मार्च से 28 मार्च के बीच में वो एग्जाम होगी और हर एक सब्जेक्ट की अलग-अलग होती है, इस वजह से।
और तीन शिफ्ट में पेपर होगा इस बार, राइट। तो वो मैं आपको इन डिटेल्स स्वेट के बारे में इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। बाकी की चीज़ें याद रखिएगा, है ना। रिजल्ट या और आंसर की चैलेंज आपको दे के रखा है फोर्थ अप्रैल का, और रिजल्ट कब भी अनाउंस हो जाएगा उसकी डेट अभी तक नहीं है यहाँ पर। और पेपर का one hour forty five minutes का पेपर होगा। पहले ध्यान रखना, पहले दो घंटे का पेपर होता था, टू आवर्स का। अब सिर्फ आपको उनने पंद्रह मिनट और घटा दिए हैं और अब one hour forty five minutes का हो चुका है, इसलिए तीन शिफ्ट लगेंगी। और ये ऑफिशियल न्यूज़ है गाइस, तो ध्यान दीजिएगा, फॉर्म फिल कर देना। और एक बात और ध्यान में रखना कि आप मल्टीपल सब्जेक्ट के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं स्वेट के पीजी के लिए। ऐसा ना सोचे कि मैं जूलॉजी से हूँ तो मैं लाइफ साइंस का कैसे फिल कर सकता हूँ, या मैं बोटनी का है तो बोटनी का हूँ तो जूलॉजी का फिल नहीं कर सकता। आप cuet PG के लाइफ साइंस, बोटनी, जूलॉजी सभी के लिए फिल कर सकते हैं, याद रखना ये बात। तो thank you, bye bye, take care and happy learning. Form fill करना ना भूले, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये। Bye, take care guys.